मेश टाजेटिंट है, हरे से काम ले और अच्छी सफलता मिल सकती है, फायदा भी हो सकता है, आप अपनी बात साफ तरीके से रखें और दूसरे पक्ष की बात ठीक से समझने की कोशिश करें, परिवार और आफिस में अनिश्चित ताओं कामा और खत्म हो सकता है, इससे आपको राहत मिलने के योग है, अचानक यात्रा और फायदे के योग है, घर अपरिवार के मामलों पर समय देना होगा, मत्वपूर्ण कामों पर नजर रखें, बिजनिस भी अच्छा रहेगा, प आमपत्य जीवन में मत्वूर्टा रहेगी, विवायों के लोगों को वैवाहिक प्रस्ताव मिल सकते हैं, नेगेटिव अपनी उम्र से बड़े लोगों या अधिकारियों के साथ गलत फहमी हो सकती है, जो आपके हित में नहीं रहेगी, कुछ मामलों में आपका मनोबल भी कमजोर हो सकता है, असुरक्षा की भावना आप पर हावी हो सकती है, जीवन के कुछ क्षेत्रों में परिस्थितियां उलच सकती है, आप आज ऐसी दिशा में आगे बढ़ सकते हैं, जो आपके ही हितों से या आपकी मत्वा कांक्षाओं से मेल ना खाती हो, किसी चंचट मे भी फंस सकते हैं, सावधान रहें, कोई ऐसा मामला उठ सकता है, जो पुराना है, लेकिन सुलच नहीं सका, क्या करें लाल कपड़े में सिंदूर से स्वस्तित बनाकर हनुमान मंदिर में चड़ाएं, लवप्रेम संबंधों में कोई भावनात्मक्तलू आपको परिशान कर सकता है, दामपत्य जीवन में मधूरता रहेगी, विवहायों के लोगों को वैवाहिक प्रस्ता मिल सकते हैं, करियर बिजनेस अच्छा रहेगा, प्रोफेशन में सफलता मिल सकती है, पाफिस की समस्या पर बात करते समय आप अपना ही कोई भेग खोल सकते हैं, सावधान र दिन शुद रहेगा, हेल्थ ज्यादा मिर्चम सालों से नुत्सान हो सकता है, व्रिष्टाज ये टिल टूट चुके संबंधों को जोड़ने में सफल हो सकते हैं, सपने साकार करने के लिहाज से दिन अच्छा है, सोच विचार करके लिए फैसले आपके लिए फाइदे मन् भरोसे मन्द दोस्तों की मदद या सलाह आपके बहुत काम आ सकती हैं, दूसरों की मदद के मौके मिल सकते हैं, जो आपके लिए भी बहुत लाबदाई रहेंगे, आज सोच में सकार आत्मकता रहेगी, बिजनेस और निवेश के मामले में फायदा हो सकता है, धन प्राप्त या स्थिती में तब तक शामिल ना हो, जब तक उसे ठीक से ना समझ ले, सारे विकलतों पर विचार कर ले, थोड़ा मानसिक दबाव या परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, क्या करे पीली मिठाई किसी गरीब को दे, लवप्रेमी से गंफीर मामलों पर बातचीत ह हो सकती है, संबंधों में घराई बढ़ेगी, जीवन साथी से स्योग मिल सकता है, नए व्यक्ति से मुलाकात होने के योग बन रहे है, करियर नौकरी के लिए किसी नए संगठन और नए चेहरों से ही बात करना बेतर रहेगा, बिजनेस में फायदा होगा, आपके लिए नि हो जाएगा, हेल्थ अस्वास्थ मसूस करेंगे, आलास्य और ठकान रहेगी, मिथुन टाजियटिव महत्वपूर्ण मामलों में शान्ती से विचार कर सकते हैं, आपको स्थितियां समझा सकती है, किसी भी काम में कोशिश करेंगे तो सफलता मिल सकती है, विचार विमर्ष में आपको बहुत सारा समय भी देना होगा, धन और परिवार संबंधित कोई बड़ा काम भी हो सकता है, कान्फिदेंस बढ़ेगा, किसी से मिलने का समय भी तए हो सकता है, किसी खास व्यक्ति से मीटिंग होने की संभावना है, उसका नतीजा भी आपके फेवर में आ सकता है, संतान से कोई अच्छी खबर भी मिलने के योग बन रहे हैं, कारोबार के यात्रा फाइदे मंध हो सकती है नवकरी में जिम मेदारी और काम काज बढ़ सकता है नेगेटल चिनता रहेगी किसी ना किसी तरह की घबराहट भी हो सकती है, विचारों में बहुत ज्यादा समय और उर्जा खराब ना करें नकार आत्मक विचारों में फंसकर आप अपना न लगा कर औरों को खिलाएं लब मूद अच्छा रहेगा पार्टनर से प्रेम रहेगा सौंदर्य की वस्तुयों पर पैसे खर्च हाए सकते हैं दाम पत्य जीवन सुख में हो सकता है प्रेम संबंधों में घराई बढ़ सकती है दिन आपके फेवर में हो सकता है करियर कारोबार के लिए यात्रा फाइदे मन्द रहेगी बात चीत करते समय सावधान रहे हो सकता है कि आप कोई बात ठीक से सुनना सके स्टूडेंट्स को भी ज्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है हेल्थ सेहत के मामले में आपका दिन सामान्य हो सकता है ठकान और आलस्य कम हो सकता है कर्टाजिय टिवाफिस में आप हर काम को बारी की से पूरा करने की कोशिश कर सकते हैं जो भी योजना या इरादा है उस पर कदम उठाने के फले एक बार फिर से वेचार करें जरूरत पढ़ने पर किसी तरह का बदलाव करने में भी संकोच ना करें कार्यक्षेत्र में जो भी रुकावटें आ सकती हैं उनसे आप कुछ नया सीख सकते हैं कुछ बातों को गुप्थी रखें साथी से कोई गिफ्ट भी मिल सकता है मनो रंजन में समय बीतेगा नेगेटिव मन एकाग्र रखने में मुश्किल हो सकती है वानों और मशीनों से भी सावधान रहें फालतू खर्चा हो सकता है व्यवहार में तीखापन रहेगा साथी आप से नाराज हो सकता है कुछ मामलों में सफलता नहीं मिलने से आप परिशान रहेंगे दिन भर किसी ना किसी बात को लेकर टेंशन हो सकती है आपकी कोई राज की बात उजागर हो सकती है, संभल कर रहे, क्या करें लोहे की कोई जंग लगी खराची जो आफिस घर या दुकान से हटा दे, लवा विवाहित लोगों को प्रेम प्रस्ताव में अस्फलता मिल सकती है, शादी शुदा लोगों के लिए दिन अच्छा का करियर बिजनेस के लिए दिन खास नहीं होगा, लेकिन आपको सावधान रुना चाहिए, किसी काम के लिए मेहनत करते रहे, उसका कोई समाधान अभी नहीं मिल पाएगा, स्टुडेंट्स को सफलता के लिए एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ सकती है, हेल्था आलस्य और ठ आप पर रहेगा, अपने राज जितने गुपनिये बनाए रखेंगे, आपके लिए उतना ही अच्छा हो सकता है, जीवन साथी की सिहत संबंधी समस्या खत्म होने के योग है, परेशान लोगों को राहत मिल सकती है, पाफिस में चुन आती पूर्ण स्थिती रहेगी, लेक अत्य जीवन में भी खूशी बढ़ सकती है, नेगेटिव किसी से कुछ भी बिना सोचे समझेकने से बचे, पैसों को लेकर किसी के साथ कोई अनबन या समस्या हो सकती है, किसी से ज्यादा सला मश्विरा करने से कोई फायदा नहीं होगा, दोस्तों और प्रेमी जनों के उधान रहे, आपको बेचैनी भी मसूस होगी, जराजरासी बातों पर उद्र होने से बचे, बिजनेस में विरोथी आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेगे क्या करे कोईों को हल्दी वाली रोटी खिलाएं, लब जीवन साथी की कोई बात आपको गुसा भी गिला सकती ह संभल कर रहें, लेकिन आपके संबंथ जल्दी ही अच्छे भी हो जाएंगे, दामपात्य जीवन में खोशी मिलेगी, करियर बिजनेस में विरोथियों से सावधान रहें, कपड़े के बिजनेस में अच्छा फायदा हो सकता है, पैसा खर्च हो सकता है, स्टूडेंट्स को आसानी से सफलता मिल सकती है, हिल्थमानसिक तनाव से गुजड़ेंगे, सेहत का थ्यान रखें, गुस्से के कारण ब्लड प्रेशर भी बढ़ सकता है, कन्या पाजेटर खुद को आर्थिक और परमजबूत करने की कोशिश करेंगे और सफल रहेंगे, आज आप खुद को आर्थिक परेशानी से बचाने की व्यवस्था भी करके चलेंगे, पैसे कमाने के नए तरीके आपके धिमाग में आते रहेंगे, नई योजनाए बन सकत है, आपने जो किया है, लोग उससे समत और संतुष्ट हो सकते हैं, आपके पुराने काम आपकी मदद करेंगे, सोचे हुए काम समय से पूरे होंगे, कारोबार में व्यस्तता हो सकती है, निवेश भी फाइदे मंध हो सकता है, वैवाहिक जीवन में मंगल प्रसंग आ सकता ह है, प्रेम संबंधों में सफलता मिलने के योग है, नेगेटिव अपनी मानसित स्थिती का असर दूसरों पर ना पढ़ने दे, नजदी की दोस्तों से अनबंध हो सकती है, कुछ लोग आपसे ज्यादा ही नाराज हो सकते हैं, किसी पर भी ज्यादा भरोसा करना ठीक नहीं किसी के भरोसे कोई काम शुरू ना करें, काम फैलने के कारण मेहनत भी ज्यादा करनी होगी, क्या करें बंदरों को मीठी पूरी खिलाएं, लववाहिक जीवन में मंगल प्रसंग आ सकता है, प्रेम संबंधों में भी सफलता मिल सकती है, करियर अजरूरत से ज्यादा काम अ करनी पड़ सकती है, इल्थपुराने रोग दूर होंगे, खुद को स्वस्थ मसूस करेंगे, तुला पाज एटिव आपको किसी तरह की आजादी मसूस हो सकती है, काम काज के मामले में ज्यादातर समस्याएं जल्दी ही सुलच जाएंगी, आज लिए जाने वाले फैसले य नाई गई योजनाओं पर कल आपको फिर नए सिरे से विचार करना पड़ सकता है, धैर्या पूर्वक किया गया विचार बहुत फायदा देगा, कोई भी काम बहुत सोचस मज़कर ही करेंगे, इससे आपको फायदा भी होगा, न्यायाले इन मामलों में आपको सफलता मिल स सकती है, जमीन जायदा से भी फायदा हो सकता है, परिवार का स्योग भी मिल सकता है, आपको अपनी प्लानिंग से सकसेस मिल सकती है, नेगेटिव ग्रहनक्षत्र आपको किसी ना किसी तरह कनफ्यूज कर सकते हैं, कामकाज में भी मन कम ही लगेगा, नियम का नून ना मानने की प्रवृत्ती भी रहेगी, कोशिशों में सफलता ना मिले, तो उदास ना हो, किसी ना किसी बात से आप हैरान हो सकते हैं, कुछ मामलों में कनफ्यूजन बढ़ सकता है, मानसित परेशानी हो सकती है, हडबडी में भी काम गिगर सकते हैं, कारोबार में खर्चा भी ज्याद हो सकता है, नौकरों से परेशानी के योध बन रहे हैं, क्या करे गाए को आटा खिलाएं, लबदाम पत्य जीवन में तनाव रहेगा, जीवन साथ ही आपको और आपकी बातों को मत्तु देगा करियर अप्रिय स्थितियां बन सकती हैं, लेकिन इससे आपके कारोबार पर को असर नहीं पड़ेगा, कोई एक स्ट्रा जिम्मेदारी मिल सकती है, रुका हुआ पैसा अचानक मिल सकता है, स्टूडेंट्स को प्रतियोगी परीक्षा में अच्छी सफलता मिल सकती है, ल्थ आपकी सेहत सामान में रहेगी, ज्यादा ठकान के कारण बदंदर्ड रहेगा नीन की कमी भी हो सकती है, पिता की सेहत पर भी थ्यान दे व्रिश्चिताजितिव आपको ऐसे मौके मिल सकते हैं, जो घर के बाहर आपकी सक्रियता को सबके सामने लाने में मदद करेंगे, अपना व्यवहार और सोच सकारात्मक रखें, संतान और परिवार वालों के साथ अपने संबंधों पर आपको थ्यान देना होगा, आज आप काम लोगों की मदद करेंगे, आने वाले दिनों में आपको फायदा हो सकता है, कुछ खास फैसले भी आप ले सकते हैं, आतमबल बनाए रखें, माता से आपको पूरी मदद मिल सकती है, आपको ब्लातिक सुख भी मिलने के योग हैं, संतान से आपके संबंधों में सुधार नेगेटिर परिवार की खातिर भी आपको अपनी कई इच्छाओं और कई हितों का त्याग करना पड़ सकता है गोचर कुंडली में आपकी राशी से चौथे भामें चंद्रमा होने से आप परिशान हो सकते हैं कोई भी बड़ा फैसला लेने से फले अच्छी तरह सोच विच स्याओं में उलच सकते हैं जिनका आपकी आपसी जिन्दगी से कोई लेना देना नहीं है वैवाहिक जीवन में तनाव बढ़ सकता है करियर व्यापार और कार्यस्थल पर परिशानिया रहेंगी लेकिन जल्दी ही इनसे छूटकारा मिल सकता है कोई अच्छी खबर भी मिल स सकती है पढ़ाई में कम मन लगेगा चिन्ता बनी रहेगी हेल्थकमर और पेट दर्ड की शिकायत हो सकती है धनू पाजेटिल गोचर कुर्णली के पराक्रम भाव में चंद्रमा है खुद को संतुलित रखने की कोशिश करें आज आप हर स्थिती में अपना भावनात्मक संतुलन बनाने की कोशिश करेंगे और इसमें सफल हो जाएंगे कठिन परिस्थिती बने तो खुद को शान्त रखने की कोशिश करें आज आप अपना पक्ष बेतर धंग से रख सकेंगे भायों और दोस्तों से फायदा हो सकता है परिवार में मंगल प्रसंग आएगा निवेश और व्यापारिक यात्रा से भी फायदा होने के योगबन र सकता है किसी बात को लेकर मन में बेचैनी रहेगी मन में आने वाले नए विचार या सुझाव आपका भला कम करेंगे और नुकसान ज्यादा कर सकते हैं सोचस मज़कर ही कोई बड़ा कदम उठाए पारिवारित मामलों पर आपको काफी समय और ध्यान देना होगा दूसरे लोग आपका फायदा भी उठा सकते हैं जोश में आकर किसी को कोई जवाब ना दे व्यस्तता के चलते कोई प्लान पूरा होने में समय लग सकता है क्या करें किसी ब्राह्मन को खीर खिलाए लवा आज आपको कोई प्रेम प्रस्ताव मिल सकता है इसको थोड़ी गंभी इरत से ले प्रेम का मौका बहुत छोटे छोटे अंतरालों में मिलेगा उनका सही उपयोग करना आप पर निर्भर है करियर निवेश से फायदा होगा आटकते काम में लोगों से मदद मिलेगी यात्रा भी कारगर हो सकती है स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहेगा साथ अच्छियों की मदद मिल सकती है हेल्थ सेहत पर ध्यान दे मौसमी बिमारियां हो सकती है पुराने रोग अभी बने रहेंगे मकर पाजेटर परिवार के मामलों में आप जिम में दारी निभाते जाएं खरीददारी करनी पड़ सकती है कोई पुरानी देंदारी भी निप्टा लेंगे आज आपको किसमत का साथ मिल सकता है धन लाब के योग है रुका हुआ पैसा मिल सकता है बिजनिस में धन लाब की पूरी संभावना है, मीठा बोलकर काम पूरे करवा लेंगे, आपकी कार्यक्षमता भव्यश्य में भी फायदा दिलाएगी, कामकाज की गती भी धीमी हो सकती है, लेकिन इससे आपको फायदा भी होगा, भरोसे मन लोगों से बात करें और अपनी प्राबलम भी शेयर करें, नेगेटिव असंतुले त्विचार दिमाग में रहेंगे, आप बस इन बातों को खुद पर हावी ना होने दे, आज आप अपनी बात अच्छी तरह कह नहीं सकेंगे, इसके कारण गलत फहमी भी हो सकती है, दूसरों की सलहार पर ज्यादा भरोसा करना आपके लिए ठीक न कामन को अनार दान दे, लब आपकी तरफ से तो पार्टनर खुश रहेगा, लेकिन हो सकता पार्टनर आपको जाने अन जाने में कहीं हर्ट भी कर दे, करियर अबड़ा निवेश करने से बचे, बिजनेस में धनलाब होगा, काम की गती थीमी रहेगी, नए अनुर्बंध न करें, स्टूडेंट्स के लिए दिन सामान्य से अच्छे परिर्णाम देने वाला रहेगा, हेल्थ सेहत के मामले में दिन सामान्य रहेगा, उतारा चुड़ाव भी बना रहेगा, कुंपटाजेटर पैसों से जोड़े कई मामले आपके सामने हो सकते हैं, कई तरहे के सवाल आपके सामने आ सकते हैं, आज आप कुछ मामलों में सही फैसले करेंगे और सही समय पर सही कदम भी उठा सकते हैं, राजनी तिक मामलों में सफलता मिलेगी, कोई बड़ा फैसला आज आप ले सकते हैं, आपका confidence ले से और बढ़ भी सकता है, बिजनिस में नएक शेत्र में प्रवेश का मौका मिल सकता है, आपके लिए निवेश भी फाय देमन रहेगा, पदोन्नती के योगबन रहे हैं, कोई ऐसी खबर भी आपको मिल सकती है, दलाली के काम में लाभ होग वैवाहिक जीवन सुख में रहेगा, प्रेम संबंधों में मधुर्ता आ सकती है, नेगेटिव कोई बकाया बिल भरना पड़ेगा, सावधान रहें, कोई भी निवेश सोचस मचकर करें, आपको कुछ कामों में परिशानी भी रहेगी, कुछ ना कुछ confusion भी हो सकता है, दोस करियर में आपके तेवर आक्रामक हो सकते हैं, इससे किसी तरह कनुत्सान होने का डर रहेगा, क्या करें अना थाले या किसी मंदिर में तुलसी का पोधा दान दे, लव अपने पार्टनर के प्रती प्यार रहेगा, आपके लिए प्रेम के आदर्श सबसे ज्यादा मत्वप रहेगा, पदोननती के समाचार मिल सकता है, स्टुडेंट्स कुछ मामलों में परेशान भी रहेंगे, कुछ निराश भी होंगे हिल्थमानसिक, शान्ती और तनाव से मुक्ती मिलेगी मीन पाजिर टिवाज आप में उत्सा आ रहेगा, बहुत सारी नई योजनाए और विचार मन में रहेंगे, हर मामले को धैर्य से निपटना होगा, स्थितियां अपने आप अनुकूल हो जाएंगी, इस दोरान आपको नई बातें भी पता चल सकती है, संतान की तरफ ध्यान यात्रा का भी योग बन रहा है, नए संपर्टों से फायदा होने के योग बन रहे है, संतान से सूख मिल सकता है, बिजनिस में गती आ सकती है, अधी नस्त लोगों और अधीकारियों से स्योग मिलेगा, वैवाहिक जीवन में मतवर्ता होगी, जीवन साथी से स्योग नेगेटिव आप कुछ मामलों में जल्दबाजी ना करें, ज्यादा आतर मामलों में विलम की स्थिती भी बन सकती है, कुछ चीजे तय समय से देरी से शुरू हो सकती है, उनके परिणामस वरूप आपकी गती भी थीमी हो सकती है, आपके सामने कुछ मामले उलजे हुए भी रहेंगे, खुद पर कंट्रोल रखने में समस्या मसूस कर सकते हैं, कुछ मामलों में अपनी मनमर्जी करेंगे तो परेशानी होगी, नूत्सान भी हो सकता है, क्या ना करें सुगंधित तेल का उपयोग ना करें, लवनी जी जीवन के लिहाज से समय थोड़ा कम जोल हो सकता ह अपने मन की बात कह नहीं पहेंगे, प्रेमी और जीवन साथी के साथ किसी गंफीर मामले पर चर्चा ना करें, हल्की फुल्की बातों में दिन बिता लें, जीवन साथी कारवय या स्योगात्मत भी रहेगा, करियर बिजनेस में गती आएगी, अधीनस्त और अधिकारियों से स्योग मिलेगा, जरूरी मदद मिल सकती है, स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहेगा, छात्रों को कम मियनत में भी अच्छे परिणाम मिल सकते हैं, हेल्थपुराने रोगों का सामना करना पड़ सकता है, पेट भी खराब हो सकता है